सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज बायोकॉन लिमिटेड के बारे में। यहाँ पर कल तो गिरावट हुई है फोर परसेंट की, बट आज इस शेयर में कुछ तेज़ी देखने को मिल सकती है, पॉसिबिलिटी है जिस कारण यहाँ पर तेज़ी देखने को मिल सकती है। न्यूज़ के चलते मतलब यहाँ पर तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो देखेंगे आप जो न्यूज़ आ रही है, एलआईसी ने अपने स्टेक इस शेयर में बढ़ाए हैं 4.982% से ये 5.023% कर दिए हैं एलआईसी ने अपने स्टेक। सो ऐसे में ये शेयर चर्चा में हो सकता है, मे बी आज ना दिखे मूवमेंट, बट कुछ टाइम पे यहाँ पर इस शेयर में मतलब मूवमेंट बन सकता है। वन डे में तो गिरावट ही रही है। आगे हम रिटर्न्स देखें, इसके प्रीवियस रिटर्न्स क्या-क्या रहे हैं। सो फाइव डेज़ में भी negative returns and one month में ठीक ठाक रिटर्न्स हैं, ऑलमोस्ट नाइन परसेंट। पास्ट सिक्स मंथ में भी सही रिटर्न्स है, forty nine fifty percent almost. Year to date में भी ठीक ठाक रिटर्न्स हैं एंड वन ईयर में देखा जाए यहाँ पर भी मतलब रिटर्न्स इसके ठीक ठाक ही नज़र आ रहे हैं। ऑल टाइम में, ऑल टाइम, ऑल टाइम में आप देखेंगे six hundred seventy five percent इसके रिटर्न्स रहे हैं। ओवरऑल रिटर्न्स इसके ठीक ठाक ही नज़र आ रहे हैं, ज़्यादा खास नज़र नहीं आ रहे हैं। बाकी हम चलते हैं यहाँ पर डायरेक्टली चार्ट पर, क्या इसका support level and resistance level निकल कर आ रहा है। आप देखेंगे जो इसकी क्लोजिंग हुई है ये थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़ के अराउंड हुई है। कल यहाँ पे काफ़ी गिरावट रही और जो इसका सपोर्ट लेवल नज़र आ रहा है ये है थ्री हंड्रेड सेवेंटी टू रुपीज़ के around and second support level यहाँ पर थ्री हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ के अराउंड रहेगा and third support level three hundred twenty three rupees के अराउंड रहने वाला है। और बात करूँ यहाँ पे मैं इसकी रेजिस्टेंस की, सो फोर हंड्रेड फाइव इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। अगर ये इसके अबाव एक क्लोजिंग कैंडल देता है तो तब यहाँ पर फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव एंड फोर हंड्रेड fifty तक का ये आपको मैक्सिमम टारगेट दिखा सकता है। सो I hope आप लोगों को वीडियो समझ आई होगी, पसंद आई होगी। Thanks for watching this video.